नमस्कार दोस्तों, हर इंसान खतरों के बारे में जानता है कि मुझे किस प्राणी से खतरा हो सकता है। खास तौर पर जैसा कि जंगली जानवर, शेर, चीता, भालू, गैंडा इत्यादि जानवर, उनके बारे में हम भली भांति परिचित होते हैं। क्या आपको पता है जो छोटे छोटे प्राणी होते हैं, हम उनके बारे में कभी गंभीरता से नहीं सोचते हैं। जैसे chhipkali, makhi, stone fish, saamp, slow loris, puffer fish, poison frog, cone shell, sea wasp, mosquito. यदि इनके बारे में जानकारी न हो तो ये इस खतरनाक भी हो सकते हैं, यहाँ तक कि इंसान की जान तक जा सकती है। चलो आज इस वीडियो में इस दस प्राणियों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। पहले नंबर पर है Gila monster. दोस्तों, यदि आपको कभी घूमने के लिए दक्षिणी पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका और उत्तरी मैक्सिको में जाने का अवसर मिलता है तो यह गीला राक्षस नामक chhipkali से सावधान रहना होगा। यह एक छोटी chhipkali है जिसकी लंबाई लगभग 20 इंच तक होती है, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाई दे रहा होगा। जो यह Gila monster है, वहाँ पर इनकी दो प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं और जो इस प्रजाति का नाम है हेलोडर्मा स्पेक्ट्रम है। इसका रंग काले और गुलाबी धब्बे या पट्टियों के साथ हो सकता है। दूसरी जो प्रजाति है वो थोड़ी बड़ी होती है, उनकी लंबाई लगभग बत्तीस इंच तक होती है और यह गर्मी के मौसम में रात के समय बाहर निकलते हैं, क्योंकि रात को भोजन की तलाश में निकलते हैं। और इनका प्रिय भोजन है अंडे देने वाली छोटी पक्षियां और उनके अंडे होते हैं। और यह ऐसा प्राणी है जो गर्मी के मौसम में खाए हुए भोजन से जो भी वसा मिलती है उसका उपयोग सर्दी के मौसम में करता है और यह वसा इसके पूंछ में स्टोर होती है। और जो इसके मुंह में दांतों की संरचना होती है उसमें दो खांचे बने होते हैं। यह शिकार करने में बहुत तेज नहीं होता है, लेकिन जो इसका जबड़ा होता है वह मजबूत होता है। यदि शिकार को पकड़ लिया तो उसको 10 मिनट तक अपने जबड़ों से दबाकर रखने की क्षमता रखता है। जिस जगह पर काटेगा उस घाव के माध्यम से जहर इंजेक्ट कर देता है, क्योंकि जहर इसके निचले वाले जबड़ों की ग्रंथियों से निकलता है, जो एक तंत्रिका जहर का संचालन करता है। लेकिन इंसान की मृत्यु नहीं होगी। हालांकि इंसानों के लिए मामूली खतरा हो सकता है, लेकिन यह आमतौर पर हमला नहीं करती। यदि कहीं पैर के नीचे दब जाए, ऐसी परिस्थिति में काट सकती है। और जो इनका प्रमुख भोजन है अंडे, छोटे पक्षी और छोटे जानवर, छिपकलियां, Medak और मांस लगभग ये सभी इन चीजों को खाते हैं। और इनको वहाँ की सरकार द्वारा संरक्षण भी दिया गया है ताकि इनको बचाया जा सके। वैसे तो यह समतल भूमि में आना कम ही पसंद करते हैं और इनकी जो पसंदीदा जगह होती है वह चट्टानों के दर्रे और फिर गर्मी और बसंत मौसम में बाहर निकलते हैं। ज्यादातर अपना समय बिलों में ही निकालते हैं। इनसे इंसानों को मामूली खतरा है। इसका मतलब यह नहीं है कि आप इसको आम chhipkali समझो। इसमें जो जहर निकलता है वह जहरीला न्यूरोटॉक्सिन उत्पन्न करता है, जो तंत्रिका गतिविधियों को खराब कर सकता है। यदि किसी को भी काट ले तुरंत चिकित्सा परामर्श लेना जरूरी है और अपने घाव को पानी से धो ले और देखें कि दांत तो नहीं है घाव के अंदर। और अमूमन हमारी बोलचाल की भाषा में यदि हम किसी सांप के छोटे बच्चे को देखते हैं, कहते हैं ये अभी छोटा बच्चा है, इसमें जहर कहाँ होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस chhipkali के जो बच्चे पैदा होते हैं उनकी लंबाई छह इंच तक होती है और वह अपना जहर इंजेक्ट करने के लिए तैयार होते हैं। उनको बच्चा समझने की भूल भी मत करना। यह प्राणी एक बार में जो भोजन ग्रहण करता है यानी गिला राक्षस अपने वजन का एक तिहाई हिस्सा भोजन खा सकता है और यह यदि अच्छी देख रेख में रखा जाए तो यह लगभग 20 वर्ष तक जीवित रह सकता है। इसकी पाचन क्रिया धीमी होने के कारण इसको हर साल केवल तीन से चार बड़े भोजन की आवश्यकता होती है। अब दूसरे नंबर पर आता है Tsetse Fly. यदि दोस्तों आप किसी काम या विजिट के लिए अफ्रीका के देशों में जाते हो, इस मक्खी के बारे में जरूर जानकारी होनी चाहिए, जिसका नाम है Tsetse Fly, जो आपको अफ्रीका इलाकों में देखने को मिलेगी। यह मक्खी इस क्षेत्र में पाए जाने वाली एक खतरनाक मक्खी है। यह मक्खी इंसान और जानवर का खून पीकर जिंदा रहती है और इसके काटने पर जो बीमारी होती है उसका नाम है अफ्रीकी स्लीपिंग सिकनेस बीमारी। और इस मक्खी की जो लंबाई होती है वह एक इंच से भी कम होती है और यह इंसान और जानवरों का खून पीने के लिए अपने ब्लेड जैसे मेम्बल्स का उपयोग करती है। यह इतने मजबूत होते हैं कि गैंडे की खाल को भी काट सकता है। फिर हम इंसान क्या है इसके सामने। और इस मक्खी के काटने पर यह शरीर के अंदर परजीवियों को फैला देती है और आपको नींद की बीमारी लग सकती है। यदि आपने इलाज नहीं किया तो यह खतरनाक हो सकता है। नींद की बीमारी का मतलब है यदि आप किसी कार से सफर में जा रहे हैं, आपको चलते चलते नींद आ सकती है और किसी दुर्घटना का कारण बन सकती है, या फिर आप गंभीर निद्रा की अवस्था से आगे जाकर कोमा तक जाने का कारण बन सकती है। और अन्य कारण भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे बुखार और लिम्फ नोड्स की सूजन इसमें शामिल है। कभी कभी पीड़ित व्यक्ति के हृदय में घातक सूजन भी हो सकता है। इस मक्खी के अनेक नाम हैं, जीनस ग्लोसिना या फिर टिक टिक मक्खी भी कहा जाता है। इन मक्खियों की दो से तीन दर्जन प्रजातियां हैं। इन Tsetse मक्खियों की पहचान सिर पर आगे की ओर छेदने वाले सूंड रहती है, इसके द्वारा आप इसको पहचान सकते हो। और जो इनकी लंबाई होती है वो अमूमन 6 से लेकर 16 मिलीमीटर तक हो सकती है। इनका रंग पीले भूरे से लेकर गहरे भूरे रंग तक होता है। उनका वक्ष भूरे रंग का होता है जिस पर अक्सर गहरे निशान होते हैं। और जो इनका जीवन काल होता है मात्र दो से तीन सप्ताह तक होता है और मादा मक्खी का एक से लेकर चार सप्ताह तक हो सकता है। और मक्खी आपको ज्यादा तौर पर जंगलों में देखने को मिलेगी। हो सकता है किसी जानवर के साथ आकर्षण होकर उनके साथ मूव कर सकती है। और जो इनकी गतिविधियां होती हैं वह सुबह और दोपहर को ज्यादा होती हैं। सूर्य अस्त के बाद इनकी हलचल कम हो जाती है और अमूमन यह देखा जाता है कि नर मक्खी ही जानवरों को और इंसानों को ज्यादा काटती है। ये मक्खियां खास तौर पर तीन जगहों पर ज्यादा पाई जाती हैं, वन, सवाना और नदी के किनारों के जंगल में। इनको कम करने के लिए दवाइयों का छिड़काव और साफ सफाई का ध्यान रखा जा रहा है। पहले की अपेक्षा में बहुत कम हो चुकी हैं, लेकिन पूरी तरह से खत्म करना चुनौती भरा एक कार्य है। और इसी की श्रेणी में नेक्स्ट है, यदि आप बीच के शौकीन हैं और समुद्र के बीच में नहाने के शौकीन हैं तो आपको इस मछली के बारे में भी पता होना चाहिए, जिसका नाम है Stonefish. इस Stonefish को मूक हत्यारी भी कहा जाता है। यह मछली इंडो पैसिफिक एरिया में पाई जाती है। इसकी लंबाई लगभग 33 सेंटीमीटर तक हो सकती है। अमूमन यह समुद्र के उथले पानी के पास चट्टान या फिर कीचड़ के पास रहना पसंद करती है, इसलिए यह कम ही मात्रा में दिखाई देती है। और अगर यह गलती से यदि कभी किनारे पर आ जाती है तो आपको इसको पहचानना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यह मछली पत्थर की तरह दिखाई देती है। आपको लगा कि यह कोई पत्थर है और आप गलती से इसके ऊपर पांव रख सकते हो। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस मछली की रीढ़ से जहर निकलता है जो बहुत ही दर्दनाक होता है और यह घातक भी हो सकता है। यह Stonefish जीनस सिनेसिया समूह की एक विषैली samudri Machhali होती है। यह मछली काफी आलसी टाइप की मछली होती है और मछली की तरह तेज भागने वाली भी नहीं होती है और न ही आप इसको देख सकते हैं क्योंकि यह लगभग पत्थर की तरह ही दिखाई देती है। आपको तभी पता लगेगा जब इसके ऊपर आपका पांव पड़ेगा। जो इसके पीठ यानी रीढ़ के पास में जो इसके पंख होते हैं उनके माध्यम से आपके शरीर में जहर इंजेक्ट कर सकती है। इसलिए यदि कभी किसी के साथ यह घटना हो जाती है तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी है। नेक्स्ट है बूमस्लैंग saamp. बूमस्लैंग saamp जिसकी लंबाई लगभग 6 फुट तक हो सकती है और कुंडली मारकर बैठा रहता है। हो सकता है खाने की तलाश में आपके आसपास कोई रोटी या भोजन की तलाश में इंतजार कर रहा हो। वैसे आमतौर पर यह saamp उप सहारा सवाना इलाकों में रहना पसंद करता है। इस saamp के काटने पर शरीर में रक्त काफी मात्रा में बह सकता है। इस जहरीले saamp के काटने पर किडनी फेल हो सकती है क्योंकि इसका थोड़ा सा जहर भी इंसान के लिए घातक हो सकता है। लेकिन फिर भी आपको तुरंत चिकित्सा लेनी है। और यह saamp ज्यादा मोटा भी नहीं होता है, पतले किस्म का saamp है और मनुष्य के लिए निश्चित रूप से खतरनाक है। आमतौर पर यह विषैला saamp है। यह कोलुब्रिडे प्रजाति का saamp है। यह शिकार को पकड़ने के लिए झाड़ियां या पेड़ों में लटका रहता है, जिसका आधा भाग पेड़ या झाड़ी में लिपटा होगा, मुंह वाला भाग हवा में झूल रहा होगा, क्योंकि यह इसका शिकार करने का तरीका है ताकि कोई गिरगिट या फिर चिड़िया आकर इसके जबड़ों तक पहुंच जाए। और यह अपने शरीर का रंग और आंखों का रंग परिवर्तन करने की महारत इसको हासिल है, यानी कैमोफ्लेज कंसीलमेंट की कार्रवाई भी कर सकता है। कैमोफ्लेज कंसीलमेंट का मतलब होता है उस जगह की जैसी भौगोलिक रूपरेखा होगी वह उसके मुताबिक अपने आप को ढाल देता है और यह जब हमला करता है अपने गर्दन को फुलाता है फिर हमला करता है और जो इसके मुंह में दांत आगे की तरफ होते हैं उनसे बहुत जबरदस्त वार करता है, जिसके कारण खून बहुत मात्रा में निकलता है और यही खून ज्यादा मात्रा में निकलने से विष भी फैलाता है। यदि थोड़ा सा भी विष इंसान के शरीर में चले जाए तो यह खतरनाक हो सकता है। इसलिए इसी के साथ भी यह कंडीशन आ जाती है तो आपने डॉक्टरी सलाह और चिकित्सा लेनी है। अब नेक्स्ट है इसी की श्रेणी में Slow Loris. इसको हिंदी में कहते हैं धीमी लोरी। यह छोटे छोटे होते हैं, मानो बच्चों के खेलने वाले टेडी बियर की तरह लगते हैं। अच्छी तरह देख लो, यदि कहीं आपको ये दिख जाए और आप इनको गिलहरी समझकर गले ना लगा लेना। इनकी पांच प्रजातियां होती हैं और ये बहुत बड़े भी नहीं होते हैं। इनकी लंबाई लगभग सैंतीस सेंटीमीटर तक हो सकती है और खास तौर पर यह प्राणी इंडोनेशिया और मलय प्रायद्वीप में पाए जाते हैं। इतने छोटे होते हैं कि आप इनको अपनी हथेली में रख सकते हैं। देखने में बहुत ही क्यूट होते हैं। यदि आपने इनको पकड़ा तो फिर यह अपने कोहनी के पास विष पैदा करेगा और अपने मुँह से उस विष को चाटने लगेगा और वो विष उसके मुँह तक पहुँच जाएगा और फिर वो आपको काटने का प्रयास करेगा और आपके शरीर में एक गंभीर एलर्जी पैदा कर देगा और सूजन और दर्द से इंसान परेशान हो सकता है। निश्चित रूप से यह खतरनाक हो सकता है। यह स्लो लोरी दिखने में बहुत ही आकर्षण वाले होते हैं। इनके छोटे और मोटे अंग गोल मटोल होते हैं। हर किसी को इनको देखते ही इनके प्रति स्नेह आ जाता है। वैसे तो ये लगभग कुकांग प्रायद्वीप, मलेशिया और इंडोनेशिया द्वीप सुमात्रा में पाए जाते हैं। फिर भी इनकी जो अन्य प्रजातियाँ हैं एशिया के अन्य हिस्सों में देखने को मिल सकती हैं। इसलिए यदि आपको यह प्राणी कभी दिखता है, आप जरा सावधान हो जाएँ। यह स्लो लोरी कीड़े, घास, फलों और छोटे छोटे जानवरों को खाती है। इंसान पर बिना किसी कारण हमला नहीं करती है। यदि आपने इसके बच्चे और भोजन के साथ छेड़छाड़ की तो उस परिस्थिति में यह आपको काट सकती है और यह जिस जगह पर काटती है उस जगह का मांस सड़ने लगता है। कुछ प्रजाति को छोड़कर बाकी प्रजातियाँ विषैली प्रजाति होती हैं। लोग इन जानवरों को भी पालतू जानवर के रूप में पालते हैं क्योंकि इनका उपयोग दवा बनाने में किया जाता है, लेकिन इनको आबादी वाले क्षेत्रों में नहीं पाला जाता है। दूर दराज के क्षेत्रों में इनको पाला जाता है। इसलिए ध्यान रहे, कभी भी आपको स्लो लोरी दिखती है तो उसे गिलहरी समझकर आप पकड़ने का प्रयास ना करें। अब इसी सूची में एक और जलचर मछली आती है, उसका नाम है पफर मछली। आपने कभी समुद्र में देखा होगा जैसा कोई मरी हुई व्हेल समुद्र किनारे आ जाती है, फूलकर मोटी मोटी दिखती है, उसी प्रकार की यह मछली फूली सी और अपने कांटों को फैलाते हुए आपने देखा होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, जो ये मछली पफर मछली होती है, इसकी बहुत प्रजातियाँ होती हैं। उनमें से कई प्रजाति जहरीली होती है। जापान में लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं। जो इससे खाने का जो पकवान बनाया जाता है, जापान के लोग उसे फुगु कहते हैं। उनका कहना है कि ये मछली बहुत ही स्वादिष्ट होती है। ध्यान रहे, कहीं आप भी स्वादिष्ट के चक्कर में पड़कर इस मछली का व्यंजन बनाना शुरू मत कर देना, क्योंकि ये मछली एक विषैली मछली होती है। जो लोग इस मछली का व्यंजन बनाते हैं वे लोग इस मछली के बारे में भली भांति जानते हैं, कहाँ पर विष है और कैसे उसे हटाया जाता है। ऐसा मत करना कि आपको Puffer Fish मिली और आपने उसका व्यंजन बनाना शुरू कर दिया, ये आपके लिए घातक हो सकती है। जो इसमें जहर होता है, फुगु नाम का जहर होता है। लोगों की गलती की वजह से सैकड़ों लोगों की जान जा चुकी है। यदि किसी इंसान ने जो इसका जहरीला लीवर या अंडाशय का एक छोटा सा टुकड़ा भी खा लिया, आपका शरीर सुन्न हो सकता है और अन्य तरीके के साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। यहाँ तक कि इंसान की मौत तक हो सकती है। इन मछलियों के अलग अलग नाम है, जैसे स्वेल fish या ब्लो fish. जो इनकी प्रजातियां पाई जाती हैं वो लगभग नब्बे प्रकार की प्रजातियां होती हैं। इनकी एक पहचान होती है, यदि जब इनको कोई खतरा या परेशानी होती है, हवा और पानी को अपने अंदर भरकर गोल हो जाती हैं। ऐसा करने में इनकी बारह प्रजातियां ही प्रमुख हैं। वैसे तो यह मछली जहाँ पर गर्म और समशीतोष्ण क्षेत्रों में अधिक पाई जाती है, लेकिन आप यह मत सोचिए कि यह मछली समुद्र में पाई जाती है। यदि आप ऐसा सोचते हैं तो आपका सोचना गलत भी हो सकता है, क्योंकि इस मछली की जो त्वचा होती है वो बहुत कठोर होती है। यह मीठे पानी में रहने की क्षमता भी रखती है। आपको लग रहा होगा कि यह छोटी मछली होती है, इनका आकार तीन फीट तक लंबा भी हो सकता है, क्योंकि इनमें बहुत सारी प्रजातियां होती हैं। अब इसी श्रेणी में आता है एक और प्राणी जिनको हम अमूमन देखते रहते हैं, जिसका नाम है Poison Frog. ध्यान से देखिए इस Poison Frog का रंग, जो इसकी त्वचा होती है वह जहरीली होती है और ये Medak बड़े भी नहीं होते हैं। इनकी लंबाई औसतन बारह मिलीमीटर से लेकर पैंसठ मिलीमीटर तक हो सकती है। आमतौर पर यह Medak मध्य और दक्षिण अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में इनके लिए जलवायु उपयुक्त है। फिर भी यदि आपको कहीं पर इस तरह के Medak दिखाई देते हैं, उनको छूने की जरूरत नहीं है। आमतौर पर इंसानों के लिए खतरनाक नहीं होते हैं, फिर भी यदि शरीर के किसी घाव में यदि इनका पॉइजन लग जाए खतरनाक हो सकता है। लेकिन यदि आपको यह रंग भरे Medak आपको दिखते हैं, आपको भागने की जरूरत नहीं है और अपने मुंह के पास इन मेढकों को मत लाइए। कहीं देखने के चक्कर में अपना मुंह इनके संपर्क में मत लाना, यह सब कुछ आपको करने की जरूरत नहीं है। पॉइजन वाले मेढकों की 180 प्रजातियां पाई जाती हैं। इन प्रजातियों के सभी Medak पॉइजन को पैदा करते हैं। अमूमन हमको पता तक नहीं चल पाता है कि किसी पॉइजन वाले Medak से हमारे शरीर का स्पर्श हुआ है। कुछ हमें जलन सी महसूस जरूर होती है। हालांकि इनकी प्रजाति का एक Medak जिसका नाम ड्रॉट Medak है, यदि कोई बंदर या पक्षी उसकी पीठ को रगड़ दे तो यह Medak अपने जहर से उनको मार सकता है। जो पॉइजन वाले मेढकों की प्रजातियां होती हैं, जो दिखने में कुछ इनका रंग लाल भी होता है, वहीं यह नारंगी रंग में भी देखने को मिल सकते हैं, कहीं पर पीले रंग में भी देखने को मिल सकते हैं और काले भी हो सकते हैं और कुछ क्षेत्रों में इनके पीठ के ऊपर नीला और हरा रंग भी देखने को मिल सकता है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। अब आता है इसी श्रेणी में, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं वो है समुद्री Cone Shell. इसको हिंदी में समुद्री घोंघा कहा जाता है। यह आमतौर इंडो पैसिफिक क्षेत्र में ज्यादा पाए जाते हैं, जो इनकी लंबाई होती है लगभग 15 सेंटीमीटर तक हो सकती है। यह आकार में छोटा दिखने वाला घोंघा एक हार्पून जैसे डॉट के माध्यम से अपने शरीर से बहुत ही खतरनाक जहर छोड़ता है, जिसके जहर से इंसान के शरीर में सुन्नपन, शरीर में दर्द का होना, चक्कर का आना या फिर आपके कहीं अन्य साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। इनके डंक में जो जहर होता है वो कहीं लोगों को हिट कर सकता है, हालांकि मौत नहीं होगी, ऐसा कोई ही एंटी जहर नहीं है। इसलिए आप यदि इनको पकड़ने का शौक रखते हैं, जरा आपको ध्यान देने की जरूरत है। और फिर इसी श्रेणी में एक और आता है जिसका नाम है Sea Wasp. इसको हिंदी में समुद्री ततैया कहते हैं। यह मछली जेलीफिश की बिरादरी में आती है। यह भी इंडो पैसिफिक क्षेत्र में रहने के लिए मशहूर है। यह लगभग 25 से 30 सेंटीमीटर के व्यास में पाई जाती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यह मछली इतनी जहरीली होती है, यदि इसने किसी इंसान को डंक मार दिया तो इंसान की 30 सेकंड में ही मौत हो जाएगी और इंसान का हृदय 30 सेकंड में ही थम जाएगा। मान लो वह इंसान को समुद्र के किनारे तक पहुंचने तक का समय भी नहीं मिलेगा। तो आप सोच सकते हो ये कितनी खतरनाक मछली है। जो इसका डंक है वो बहुत ही दर्दनाक होता है और इंसान दर्द के घबराहट से अपना दम तोड़ देता है। इसकी अभी तक 200 प्रजातियां पाई गई हैं। यदि आपको यह मछली आपको कहीं पर भी दिख जाए तो जान बचाकर भागना ही उचित होगा, इसलिए इसकी जानकारी रखना भी आपके लिए बहुत अनिवार्य है। और जो इसी लिस्ट में आती है, जो हमारे आसपास और घर के अंदर भी हमको परेशान करती रहती है, वो है Mosquito, जिसको हम हिंदी में मच्छर कहते हैं। अब इनके बारे में भी प्रकाश डालते हैं। जैसा कि आप जानते ही होंगे, मच्छर गर्म इलाके और समशीतोष्ण जलवायु में ज्यादा पनपते हैं। हालांकि आज के समय में तो इन्होंने सभी जगहों पर कब्जा कर रखा है। अब मन जहाँ भी जाते हैं मच्छर दिख ही जाता है, चाहे और कुछ दिखे या न दिखे, मच्छर आपको हर जगह देखने को मिल ही जाता है। जैसा कि आप लोग कहानी के माध्यम से भी बताते रहते हो, मुझे तो वहाँ पर बहुत मच्छरों ने काटा। दोस्तों, ये मच्छर इंसान में जो बीमारियां फैलाते हैं उनका तो हमें अंदाजा है ही, मगर मच्छर के काटने पीला बुखार और मलेरिया जैसी बीमारियां, फाइलेरिया और डेंगू जैसी बीमारियों को जन्म देती हैं, जिसका आपको अंदाजा तो होगा ही। जितने लोग दुर्घटना से नहीं मरते हैं उससे कहीं अधिक इन मच्छरों के काटने से मरते हैं। लाखों लोग इनके इन मनमानी के शिकार होते हैं। ये छोटे छोटे कीड़े इंसान के शरीर में परजीवियों को फैलाने का काम करते हैं और वह परजीवियां हमारे शरीर में पनपते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इनके जो पनपने की जगह है वह है गर्म इलाके और समशीतोष्ण जलवायु वाली जगह पर ज्यादा तौर पर ये पनपते हैं। इसलिए दोस्तों, यदि आप स्वस्थ भी हैं, अपना हेल्थ चेकअप समय समय पर जरूर कराएं, जिससे आपके शरीर में पनपने वाली बीमारियों का समय रहते पता चल जाए। मच्छरों की लगभग 3500 प्रजातियां हैं। इनमें से जो खतरनाक होती हैं वह है मादा मच्छर होती हैं, जो हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं। और वह इसलिए ज्यादा काटती है क्योंकि उसको अपने अंडों को परिपक्व बनाने के लिए प्रोटीन की जरूरत पड़ती है, जो वह इंसान का खून चूसकर प्राप्त करती है। इसलिए आप अपने आसपास पानी को लंबे समय तक इकट्ठा न होने दें। मादा मच्छर की जो अंडे देने की जगह होती है वह है पानी की सतह के ऊपर, और फिर पेड़ के पत्तों में यदि आपके आसपास पानी जमा होगा तो हवा के कारण वह अंडे नीचे पानी में गिर सकते हैं। इसलिए समय समय पर पानी को साफ करते रहें, पानी को रुकने न दें। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मच्छर अमूमन जो देखने को मिलते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला है एनोफिलीज मच्छर, दूसरा है क्यूलेक्स मच्छर और जो तीसरा प्रजाति का है वह है एडीज मच्छर। यही तीन मच्छरों की प्रजाति हमारे आसपास देखने को मिलती हैं। इसलिए हमको मच्छरों की रोकथाम हेतु अपने आसपास के इलाके में सफाई रखनी चाहिए, जिससे ये मच्छर हमारे शरीर में रोगों को न फैला सके। अपने बचाव के लिए सूर्य अस्त के बाद फुल आस्तीन वाले कपड़ों का इस्तेमाल करें और अपने हाथ और अपने खुले भागों में क्रीम का प्रयोग करें और दरवाजे और खिड़कियों में जाली का इस्तेमाल करें। यदि हो सके रात को सोने के लिए मच्छरदानी का इस्तेमाल करें।
अपने आसपास के इलाके में कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग करते रहें। रुके हुए पानी को साफ करें, जिससे इन मच्छरों के द्वारा फैलाए गए संक्रामक रोगों से बचा जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था, जिसको हम ज्यादा गहराई से नहीं लेते हैं। यदि मैं अपने शब्दों में कहूँ, अज्ञानता के कारण कभी-कभी हमें इन छोटे-छोटे प्राणी से कितना बड़ा नुकसान हो सकता है, यहाँ तक कि हमारी जान तक जा सकती है। इसलिए हमको इन छोटे-छोटे प्राणी को इग्नोर नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।